हेलो स्टूडेंट्स, आपको पता है रिसेंटली CSIR NET का एग्ज़ाम जो कि ट्वेंटी फिफ्थ जून को होने वाला था, वो एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड हो गया। और you know उसके बैकड्रॉप में क्या-क्या हो रहा था, बिकॉज, uh, नीट का पेपर लीक हो गया, देन यूजीसी नेट का पेपर लीक हो गया, फिर नीट पीजी एग्ज़ाम भी, uh, पोस्टपोन्ड हो गया। So because of all that, uh, CSIR NET का एग्ज़ाम जो कि वेल शेड्यूल्ड था, सेंटर वगैरह भी अलॉट हो गया था, वो एग्ज़ाम भी टल गया। नाउ अब आपको क्या करना है, एक तो सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि इन्होंने अपना ये जो लिंक दिया हुआ है, uh, C S I R net dot N T A dot A C dot in, इस लिंक को आप सेव कर लो और डेली आपको कम से कम एक बार डेली चेक कर लेना है कि कहीं यहाँ पे कोई नया अपडेट तो नहीं आया है। फॉर एग्जाम्पल अभी जो करंटली शो हो रहा है वो है joint C S I R NET June 2024 is postponed. Candidates are advised to keep visiting the official website for latest updates. अब स्टूडेंट्स, आप लोग का ये क्वेश्चन होता है कि अब ये कब होगा, और आप यूट्यूब पे देखोगे तो आपको बहुत ढेर सारे वीडियोस भी मिल जाएंगे, बट असलियत ये है कि ऑब्वियसली वो जो लोग वीडियो बना रहे हैं वो कमेटी में तो है नहीं, तो उनको भी नहीं पता है, किसी को भी नहीं पता है कि तुरंत एग्जाम की फाइनल डेट क्या है। अब हम एक स्पेकुलेशन लगा सकते हैं, वो इस बेसिस पे लगा सकते हैं कि जो भी एग्जाम, अ, कैंसिल हो गए थे और एनटीए के फिर नए डायरेक्टर अपॉइंट हुए और बैक टू बैक उन सारे एग्जाम्स की शेड्यूलिंग हो रही है, तो उस बेसिस पे आप थोड़ा सा स्पेकुलेट कर सकते हो कि ये भी बहुत लेट नहीं होने वाला है, 10-15 डेज में इसकी भी शेड्यूलिंग हो जाएगी। और बिकॉज काफ़ी प्रेशर भी है इतने सारे एग्जाम्स के पोस्टपोन्ड हो जाने की वजह से, बट आपको इसमें बहुत ज़्यादा नहीं आना जाना है कि आप ढेर सारा टाइम यूट्यूब पे वेस्ट करो कि एग्ज़ाम कोई कहे कि बिल्कुल ही टल जाएगा, कोई कहे 2 महीने टल जाएगा, कोई कहे अब दिसंबर के साथ मर्ज हो जाएगा। एक्चुअली किसी को कुछ भी नहीं पता है, तो आपको ये मान के चलना है बेस्ट टू बेस्ट सिनेरियो कि एग्ज़ाम जो है उसकी शेड्यूलिंग 10-15 डेज में हो जाएगी और एग्ज़ाम, अ, उस टाइम के हिसाब से हो जाएगा, ठीक है। और स्टूडेंट्स, अ, आपको इस समय क्या करना है कि बिकॉज आपकी पढ़ाई का एक मैक्सिमा होता है जिस समय आपकी परफॉर्मेंस बेस्ट होती है और वो एग्जाम के डेट से मैच करनी चाहिए, तो ऐसा बिल्कुल ना हो कि अभी तक तो आपने बहुत ज़्यादा पढ़ाई करी है और अब आप बिल्कुल बिकॉज एग्जाम पोस्टपोन्ड हो गया तो अब आप लेजी हो जाओ, रिवीजन ना करो। तो आपको अपना रिवीजन उसी मोमेंटम के साथ कंटिन्यू रखना है।
दूसरा ये है कि कुछ छोटे-मोटे टॉपिक्स जो आपने बिल्कुल छोड़ दिए थे, तो ये आपको एक एडवांटेज की तरह लेना है कि बिकॉज एग्जाम्स में कुछ डेज अभी आपको और मिल गए हैं, तो उन स्मॉल टॉपिक्स को भी आप अपने स्टडीज में इंक्लूड कर लो और जिन टॉपिक्स को आपने ऑलरेडी किया हुआ है उसको अच्छे से रिवाइज कर लो। तो बिल्कुल भी ढीला ढाला या लेजी बिहेवियर में नहीं जाना है, बिकॉज वो बहुत ज़्यादा आपको नुकसान करने वाला है। तो आप अपना जो पढ़ाई का मोमेंटम है, रिवीजन है, अगर थोड़ा सा आपको और ज़्यादा टाइम लग रहा है तो आप कुछ और छोटे टॉपिक्स को, अ, जिसको आपने छोड़ दिया है वो आप इंक्लूड कर सकते हो, ताकि आपके पढ़ाई का मोमेंटम वहीं का वहीं बना रहे। और जो स्टूडेंट्स दिसंबर के लिए प्रिपरेशन करना चाह रहे हैं उनको तो बिल्कुल भी टाइम नहीं वेस्ट करना है। अगर वो, अ, कोचिंग इंस्टीट्यूट ज्वाइन करना चाहते हैं तो वो बिल्कुल कांटेक्ट कर सकते हैं और अपनी पढ़ाई बिल्कुल टाइम से शुरू कर सकते हैं, ताकि आपको वो पूरा विंडो मिले। आपको इस एग्जाम का इंतजार करने की कोई ज़रूरत नहीं है। Okay, thank you.